हेलो दोस्तों, माय नेम इज सुमंत और आज हम लोग डिस्कस करेंगे economics के वो क्वेश्चन जो UPSC Prelims के ईयर 2005 और 2006 में आए थे। चलिए तो देखते हैं पहला सवाल। यहाँ पर दो लाइनें दी गई हैं। Poverty Reduction and Growth Facility PRGF has been established by the IDA, International Development Association. ये एक वर्ल्ड बैंक का पार्ट है to provide further assistance to low income countries facing high level of indebtedness. दूसरा लाइन देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये लाइन जो है वो गलत है, ये आईडीए द्वारा नहीं बनाई गई है, ये आईएमएफ द्वारा बनाई गई है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा बनाई गई है। अगला लाइन देखते हैं, तो मैंने पहला काट दिया। Singapore Regional Training Institute STI is one of the institute that provides training in macroeconomic analysis and policy and related subject as per the program of IMF Institute. जी हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। मेरा आंसर क्या हुआ? मेरा आंसर हुआ B, only two is correct. IMF ने पीआरजीएफ की स्थापना की थी सितंबर 1999 में, जिसका ऑब्जेक्टिव है पॉवर्टी रिडक्शन एंड ग्रोथ को। जो देखिए आईएमएफ करता क्या है, आईएमएफ है जो देशों को लोन प्रोवाइड करता है। अगर आपके यहाँ कोई बीओपी क्राइसिस हुई है तो आप, तो आपको वो लोन देता है। IMF is the lender of last resort. आपको कहीं और से लोन नहीं मिल रही, आपको आखिर में आईएमएफ से लोन मिलेगी। और एक बात और है कि आईएमएफ जो आपको लोन देगा तो आप, तो आपको मानने के लिए कुछ शर्तें भी रखेगा आपके सामने, वो शर्तें आपको माननी पड़ेंगी। जैसे कि देखिए, जैसे कि 1990, अ, के समय में हमारे यहाँ जो भारत है वहाँ पर बीओपी क्राइसिस हुई थी। भारत ने आईएमएफ से लोन लिया। आईएमएफ ने भारत के पास कुछ शर्तें रखी। उन्होंने कहा कि आप अपनी इंडियन इकोनॉमी को थोड़ा सा और ओपन कीजिए, आप एफडीआई अलाउ कीजिए, जो प्राइवेट बैंक हैं, जो प्राइवेट कंपनीज हैं, उनको आप और छूट दीजिए, उनको आप अपने देशों में इन्वाइट कीजिए। तो इस तरह से जब आईएमएफ ने आपको लोन दिया तो आपके पास कुछ शर्तें भी रखी, भारत ने उन शर्तों को माना और अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज किया। इसका आंसर है 2। अच्छा, यहाँ पर जब आईडीए की बात आई है तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा और देखा बता देता हूँ। दोस्तों, अपना जो वर्ल्ड बैंक है वो दो इंस्टीट्यूट से मिलकर के बना हुआ है। पहला इंस्टीट्यूट है आईबीआरडी और दूसरा है आईडीए। आईबीआरडी का फुल फॉर्म क्या है? आईबीआरडी का फुल फॉर्म है International Bank for Restructure and Develop Development, Reconstruction and Development. और दूसरा क्या है? दूसरा है आईडीए, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। इन दोनों से मिलकर के बना हुआ है वर्ल्ड बैंक। जो आईबीआरडी है उसका एम क्या है? उसका एम है poverty reduction in middle income countries. और जो आईडीए है उसका एम क्या है? इसका एम है poverty reduction in poorest of the countries. देखिए, और जो वर्ल्ड बैंक और वर्ल्ड बैंक ग्रुप में अंतर क्या है? जो वर्ल्ड बैंक है वो वर्ल्ड बैंक ग्रुप का हिस्सा है। देखिए, वर्ल्ड बैंक क्या था? वर्ल्ड बैंक था IBRD plus IDA. World Bank Group क्या है? इसमें आईबीआरडी भी है और आईडीए भी है। इसके अलावा इसमें तीन इंस्टीट्यूट और हैं। कौन कौन से? आईएफसी, एमआईजीए, आईसीएसआईडी। तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप अलग है, वर्ल्ड बैंक अलग है। वर्ल्ड बैंक जो है वो वर्ल्ड बैंक ग्रुप का एक हिस्सा है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप पांच ऑर्गेनाइजेशन से मिलकर के बना हुआ है जो डेवलपिंग कंट्रीज को लोन प्रोवाइड करता है। दोस्तों यूपीएससी में वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ और डब्ल्यूटीओ इत्यादि से क्वेश्चन आते रहते हैं। आपसे अनुरोध रहेगा कि आप आईबीआरडी, आईडीए, आईएफसी, एमआईजीए और आईसीएसआईडी इन पांचों के बारे में थोड़ा-थोड़ा पढ़ लीजिए। आप क्या कीजिए कि इनका जो नाम है आप गूगल पर सर्च कीजिए, विकी का एक पेज खुलेगा, उसका जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको आप सरसरी निगाहों से आप देख लीजिए, आपको जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आपको मिल जाएंगी। उन्हीं से ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं। जो नीचे का पार्ट है उसको पढ़ने में कोई फ़ायदा नहीं है, उसमें मेहनत काफ़ी लगेगा और चीज़ें काफ़ी कम याद रहेंगी आपको, इसलिए जो पहला पैराग्राफ है केवल वही देखिएगा। अच्छा, अभी मुझे ये, आप ये बताइए कि अभी आईएमएफ का चीफ कौन है, डब्ल्यूटीओ का चीफ कौन है, और अभी जो नए नए बने हैं यूनाइटेड नेशन के नए नए जो अध्यक्ष बने हैं उनका नाम क्या है। अभी लास्ट ईयर Mains में शेड्यूल ट्राइब पे क्वेश्चन आया था Mains में, तो देखिए ये क्वेश्चन भी इसी पे है। Which one of the following statement is not correct, सही नहीं है कौन सा लाइन आपको ये पहचानना है। There is no definition of scheduled tribe in the constitution of India, सही है क्या? जी हाँ सही है। भारतीय संविधान में शेड्यूल में, में जो है वो एसटी की कोई डिफिनीशन नहीं है। पूछ क्या रहा था? नॉट करेक्ट, ये तो सही है, तो मुझे ये तो नहीं देना answer. North East India account for little over half of country's tribal population, मतलब कि अगर देश में 100 एसटी है तो 100 में से 50 से ज़्यादा एसटीज नॉर्थ ईस्ट इंडिया में रहते हैं। क्या ये सही है? नहीं दोस्तों, गलत है। ये जो देखिए ये जो लाइन है वो गलत हो गई, मतलब मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है बी। क्यों? क्या पूछ रहा था? नॉट करेक्ट पूछ रहा था। ऐसे सवालों में आप गलती नहीं कीजिए। अगला देखिए, the population, the people known as Todas live in Nilgiri area. ये जो टोडा जनजाति है वो कहाँ रहते हैं? ये नीलगिरी एरिया में ही रहते हैं, तो ये जो लाइन है वो सही है। Lotha is a language spoken in Nagaland. जी हाँ दोस्तों, देखिए ये लोथा भाषा है जो नागालैंड में बोली जाती है, तो ये भी लाइन सही है। तो देखिए यहाँ पर पहला मैं कह रहा था कि जो एसटी है इसका डेफिनेशन संविधान में है कि नहीं, तो अभी पता करते हैं हम लोग। संविधान का जो आर्टिकल 366 है वो शेड्यूल्ड ट्राइब के बारे में ऐसी बातें कहता है, सच ट्राइब और ट्राइबल कम्युनिटीज और part of a group within such tribe और tribal communities as deemed under article 342। ये डिफाइन नहीं करता, बस ये कहता है कि आर्टिकल तीन सौ बयालीस के अंतर्गत जो ट्राइब्स हैं उनको हम लोग शेड्यूल्ड ट्राइब कहेंगे। यहाँ पर कोई डेफिनेशन नहीं है और आर्टिकल 342 में भी ऐसा ही कहा गया है। यहाँ पर केवल प्रोसीजर बताया गया है कि हम आखिर कैसे कहेंगे कि वो कि वो एसटी में आते हैं, उनकी कोई डेफिनेशन नहीं है। It does not contain criteria for specification of any community as scheduled tribe. इसीलिए हम लोग कहते हैं कि यहाँ पर कोई डेफिनेशन नहीं है एसटीज़ की। कई बार मैंने देखा है कि लोग एमसीक्यूज़ में देखते हैं कि वो लोग कुछ प्रॉपर्टीज़ देते हैं और, और, और वो आपसे पूछते हैं कि इनमें से जो एसटी है उसकी क्राइटेरिया क्या है, उसका एट्रीब्यूट क्या है, किस आधार पर हम उन्हें एसटी में, शेड्यूल्ड ट्राइब में क्लासीफाई करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसके चार क्राइटेरिया हैं। क्या क्या? Geographical isolation, backwardness, distinctive culture, language and religion, shyness of contact. 1, 2, 3 and 4। देखिए, they live in clustered, exclusive, remote and inhospitable areas such as hills and forest. Their livelihood is based on primitive agriculture. वो कोई मशीनरी का इस्तेमाल नहीं करते, वो बेसिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। मतलब जो बेसिक तरीके होते हैं खेती बाड़ी के, वो वही इस्तेमाल करते हैं। A low value closed economy, कोई एक्सपोर्ट नहीं, कोई इंपोर्ट नहीं, जो, जो बाहरी दुनिया है उनसे ज़्यादा संबंध नहीं। With a low level of technology that leads to their poverty. देखिए, वो ज़्यादा कोई एडवांस लेवल का एग्रीकल्चर नहीं करते, जिससे उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो ज़्यादा अच्छी नहीं होती, इसलिए वहाँ पर पॉवर्टी होती है। They have low level of literacy and health. उनका जो कल्चर होता है वो डिस्टिंक्ट होता है, उनका जो लैंग्वेज होता है वो अलग होता है, उनकी जो रिलीजन होती है वो अलग होती है। Shyness of contact, they have marginal degree of contact. वो दूसरे लोगों से, दूसरी जनजाति से ज़्यादा घुले मिले नहीं रहते। दोस्तों, यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो कह रहा था कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में आधे से ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है। तो दोस्तों, इसको हम लोग कैसे नकारते हैं वो देखिए। हम लोग ये देखते हैं कि हमारे जो सेंट्रल इंडियन स्टेट्स हैं वहाँ पर पूरी देश में जो एसटी की आबादी है, जितनी भी शेड्यूल्ड ट्राइब है पूरे भारत में, अगर सौ शेड्यूल्ड ट्राइब हैं तो 100 में से 75% जो है वो सेंट्रल इंडियन स्टेट्स में रहते हैं। बाकी जो 25 हैं वो बाकी जगह फैले हुए हैं। तो दोस्तों, अगर 75% तो सेंट्रल इंडिया में ही है, तो अगर हम पूरा पूरा को अगर नॉर्थ ईस्ट में अगर हम डाल भी दें तो भी तो वहाँ पर 25% ही होगा, है ना। तो मतलब जो मेरा मेरा जो बीस स्टेटमेंट है तो गलत हो गया, है ना, क्योंकि वो क्या कह रहा था, वो कह रहा था कि 50% से ऊपर नॉर्थ ईस्ट में है, जो कि गलत है। अब हम देखते हैं कि आखिर एसटी कम्युनिटीज़ कहाँ कहाँ रहती हैं। तो देखिए, जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल में है, उत्तराखंड में है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, अरुणाचल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, इन सब राज्यों में है। दोस्तों, अगर आप कोई नॉर्थ ईस्ट का स्टेट ले लें तो उसका जो 90% पॉपुलेशन है वो ट्राइबल है। मतलब कि जो आंध्रा, सॉरी, जो अरुणाचल, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड इत्यादि ये सब जो राज्य हैं वहाँ पर 90% से ऊपर पॉपुलेशन जो है वो ट्राइबल है। और जो सेंट्रल इंडिया के जो स्टेट है वहाँ पर ऐसा नहीं है, वहाँ पर कुल जो संख्या है वो ज़्यादा है, मगर आप परसेंटेज देखें, मतलब कि अगर आप कहें कि एमपी का कितना परसेंट पॉपुलेशन ट्राइबल है तो वो आपको काफ़ी कम मिलेगा। Only around ten percent of the region, उनका जो पॉपुलेशन है वो एसटी पॉपुलेशन के अंतर्गत आता है। तो परसेंटेज के हिसाब से नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा है, मतलब कि राज्य का कितना परसेंट एसटी है वो नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा है, और जो एब्सोल्यूट नंबर देखें आप तो सेंट्रल इंडियन स्टेट में ज़्यादा है। यहाँ पर आपको तीन लाइन दी गई है, आपको पहचानना है कि कौन-कौन से उसमें करेक्ट हैं। पहली line, India is the second country in the world to adopt national family planning programme. सही है क्या? नहीं दोस्तों, ये गलत है। इंडिया का जो नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी है जो 2000 में आई थी, seeks to achieve replacement level of fertility by 2010 with a population of, uh, 111 crore. दोस्तों ये जहाँ, जी हाँ, ये सही है। जो हमारा जो पॉपुलेशन पॉलिसी है उसके तीन एम है, शॉर्ट टर्म एम और, अ, लॉन्ग टर्म एम और मीडियम टर्म एम। तीनों को हम लोग देखेंगे अभी। ये लाइन जो है वो सही है। देखिए जो रिप्लेसमेंट लेवल ऑफ फर्टिलिटी है वो 2.1 है, जो कि ये अचीव करना चाहता है बाई 2010, मगर अभी तक अचीव नहीं कर पाया है, ये फेल हो गया है। उस समय ये बात सही थी क्योंकि जो क्वेश्चन आया था वो 2005 में आया था और ये जो टारगेट अचीव करना था वो 2010 में अचीव करना था। तो उस समय थोड़ी सी उनको लगता था कि भरोसा है, मगर ये अचीव नहीं हो पाया। Kerala is the first state to, to achieve replacement level of fertility. जी हाँ, ये भी ऑप्शन सही है। मेरा 2 और 3 सही है। मैंने 1 काटा, 1 काटा, 1 काटा, मेरा आंसर सी निकल गया। तो देखिए यहाँ पर वर्ड, अ, इस्तेमाल हुआ है रिप्लेसमेंट लेवल ऑफ फर्टिलिटी। ये क्या होती है? It is the total fertility rate at which population exactly replaces itself from one generation to the next. Fertility rate क्या होती है? फर्टिलिटी रेट होती है average number of children born per women. एक औरत कितने बच्चे को जन्म देती है वो होती है फर्टिलिटी रेट। तो देखिए एक है मेल, एक है फीमेल, ये दोनों ने शादी करी, इनके एक बच्चे हुए, ये ब-, ये दोनों है वो बूढ़े होकर के मर गए। तो जब ये दोनों मरेंगे तो इनके जाने के बाद दुनिया में कितने इंसान रहेंगे? केवल एक ही इंसान रहेगा उनके बाद, है ना। अगर ये दोनों मिलकर के दो बच्चे करें तो क्या होगा? इनके जाने के बाद कितना, कितने इंसान रहेंगे? दो इंसान रहेंगे। मतलब कि अगर दो गया तो दो उनकी जगह पर है। अगर केवल उ-, उनके अगर केवल एक ही बच्चे होते तो दो जाता तो केवल एक ही उनकी जगह रहता। मतलब कि वो ये जो बच्चा है वो उनको रिप्लेस नहीं कर पाया अपने माता-पिता को। अगर एक बेटा है एक बेटी है तो अपने माता-पिता को वो लोग रिप्लेस कर सकते हैं जनसंख्या में। तो हम ये देखते हैं कि 2.1 children per woman, it is the replacement level of fertility in most countries. अगर इतना है मतलब कि पॉपुलेशन जो है स्टेबल रहेगा, अगर इतने से ज़्यादा है तो पॉपुलेशन तेज़ी से ग्रो करेगा। अनुमान ये लगा जा रहा है कि 2022 तक जो चाइना है उसकी पॉपुलेशन होगी 1409 मिलियन और जो भारत है उसकी पॉपुलेशन होगी 1419 मिलियन। मतलब कि मतलब कि जो भारत है वो चाइना को क्रॉस कर जाएगा, उसको ओवरटेक कर लेगा। अब हम आते हैं दोस्तों नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी पे। इन सब पॉलिसी पे हर साल Prelims पे, Prelims में या Mains में क्वेश्चन आते रहते हैं। कभी वो इलेक्ट्रॉनिक्स पॉलिसी पे सवाल पूछते हैं, कभी कभी वो कैपिटल गुड्स पॉलिसी पे सवाल पूछते हैं, कभी वो नेशनल सिक्योरिटी पे सवाल पूछते हैं। तो आप इन सब जो मेन मेन जो मोटी मोटी पॉलिसीज हैं उनको आप ध्यान में रखिएगा। तीन तरह के ऑब्जेक्टिव हैं, immediate, medium and long term objective. जो हमारे जो इमीडिएट ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? To provide integrated service delivery for basic reproductive and child health care. Medium term क्या है? मीडियम टर्म में हम ये चाहते हैं कि हम लोग total fertility rate to replacement level जो कि 2.1% है इसको हम लोग अचीव कर लें बाय 2010 तक। 2010 हमारे यहाँ सात साल पहले पार हो गया, अब तक हम अभी तक हम अचीव नहीं कर पाए कर पाए हैं 2017 तक। देखिए हमारा जो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है वो, वो क्या था? लॉन्ग टर्म में हम लोग अचीव करना चाहते हैं ए स्टेबल पॉपुलेशन बाय 2045, जो कि अभी रिवाइज किया गया है दो हज़ार दो हज़ार सत्तर तक। मतलब कि इसको आगे बढ़ा दिया गया है इस एम को, क्योंकि हम अपना जो प्रोडक्टिविटी है वो कम नहीं कर पाए हैं, हम अपनी जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो कम नहीं कर पाए हैं। हमारे यहाँ जो 24 स्टेट्स हैं उन्होंने अभी तक जो रिप्लेसमेंट लेवल है उसको अचीव कर लिया है बाय 2013। मगर कुछ स्टेट जैसे कि यूपी, बिहार और झारखंड है, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, ये सब जो है वो 2.1 वाला जो टारगेट है वो अचीव नहीं कर पाए हैं। बिहार का है 3.1, सॉरी यूपी का है 3.1, बिहार का है 3.4, ये काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों। झारखंड का है 2.7, राजस्थान का है 2.8, एमपी का है 2.9, छत्तीसगढ़ का है 2.6। केरला का दोस्तों काफ़ी कम है। उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने काफ़ी पहले ही इस रेट को अचीव कर लिया था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वहाँ पे लिटरेसी ज़्यादा है, उनकी इनकम ज़्यादा है, वहाँ पर जो लोगों का जो डेवलपमेंट है, वहाँ पर जो कैपिटल डेवलपमेंट है वो काफ़ी अच्छा हुआ है। अगला सवाल है दोस्तों, fiscal responsibility and budget management act F R B M act concerns what? Fiscal deficit only, revenue deficit only, both fiscal and revenue deficit, neither fiscal neither revenue deficit. तो दोस्तों जो एफ आर बी एम है वो फिस्कल डिफिसिट को भी और रेवेन्यू डिफिसिट दोनों को कम करने के लिए कहता है, मतलब कि ये दोनों से कंसर्न रखता है। आंसर क्या है? आंसर है सी। F R B M act ये कहता है कि सरकार को जो फिस्कल डिफिसिट है उसको जीडीपी के 3% तक कम कर देना है। इससे भी कम कर सकते हैं दोस्तों तो और अच्छी बात है। ये जो एक्ट है वो ये भी कहता है कि सरकार को रेवेन्यू डिफिसिट को एलिमिनेट कर देना है, 0% लेकर चले जाना है।
अगला सवाल है टैक्सेशन पे। Which one of the following statement is correct? Service tax is a, देखिए जो service टैक्स है वो एक इनडायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है। यहाँ पर डायरेक्ट कार्ड, डायरेक्ट कार्ड दिया मैंने, यहाँ पर इनडायरेक्ट टैक्स है। किसके द्वारा लगाया जाता है? Is it is levied by central government, not a state government. Answer है बी। दोस्तों इस टेबल में मैंने जितने भी डायरेक्ट टैक्स हैं, जितने भी इनडायरेक्ट टैक्स हैं, मैंने यहाँ पर सबको लिस्ट कर दिया है। पहले हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से डायरेक्ट टैक्स हैं। तो देखिए income tax, it is a direct tax which, which is charged on the income of a person. आप मान लेते हैं कि 7 लाख कमाते हैं, आप पर ईयर 7 लाख कमाते हैं और मान लेते हैं कि इनकम टैक्स का जो रेट है वो है 20%। आपके इनकम पे जो टैक्स लगेगा वो है 20%। मान लेते हैं कि 7 लाख में से आपने 1 लाख रुपया जो है वो पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर दिया। अब आप कोई डोनेशन करते हैं और वो अगर किसी कानून के अंतर्गत आपका जो टैक्सेबल इनकम है उसमें से अगर माइनस होता है तो आपका जो टैक्सेबल इनकम है वो कम हो जाएगा। मतलब कि देखिए जो टैक्सेबल इनकम है वो, वो इनकम है आपका जिस पर वो टैक्स अप्लाई होगा। 7 लाख में से 1 लाख आपने डोनेट कर दिया तो आपका जो 6 लाख रुपया बचा ये आपका टैक्सेबल इनकम हुआ, इतने पर ही आपका टैक्स लगेगा। तो 6 लाख का 20% ये आपका हुआ tax. So taxable income is the total income minus applicable deduction and exemption. आप कितना टैक्स जो कम कर सकते हैं आप, ये है। अगला है कॉर्पोरेट टैक्स जो कि कंपनीज को देना होता है। It is charged on royalties, interest, gains from sales of capital assets located in India, fee for technical service and dividends. This corporate tax include fringe benefit tax, dividend distribution tax DDT, और this also include securities transaction tax. इसके बारे में दोस्तों आप देख लीजिएगा एक बार, इस पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं। डीडीटी और एसटीटी दोनों के बारे में देख लीजिएगा। अगला है wealth tax. This tax is charged on benefits derived from ownership of any property. अगला है कैपिटल गेन्स टैक्स। अगर आप किसी कैपिटल को ट्रांसफर करते हैं, it is levied on the income derived from sale of asset और एनी इन्वेस्टमेंट। इसी तरह अब हम देखते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। कौन कौन से इनडायरेक्ट टैक्स हैं दोस्तों? पहला है service tax. This tax is levied by the service tax provider and paid by the recipient of the service. आप किसी होटल में जाते हैं, आप खाना खाते हैं, तो जो होटल वाले हैं वो आपसे service टैक्स लेते हैं। This tax fall under the ambit of central government. इसको सेंट्रल गवर्नमेंट लेवी करता है। अगर कोई कंपनी गुड्स, किसी गुड को मैन्युफैक्चर करती है तो उस पर लगता है एक्साइज ड्यूटी, और अगर आप उसको, उस गुड्स को आप एक्सपोर्ट करते हैं तो उस पर लगेगा आपका custom duty. So central government collects excise duty on manufacture of the good. कई तरह के होते हैं, base excise duty, special excise duty, textile duties, goods of special importance and national committees contingent duty.
अगर आप किसी गुड्स को इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं तो उस पर अलग अलग ड्यूटीज लगती हैं। अगर आप इंपोर्ट करते हैं तो क्या होता है, स्पेसिफिक ड्यूटी लगती है, उस पर एल्यूमिनियम ड्यूटी लगती है, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगती है। जैसे कि देखिए, अगर किसी सामान का दाम मार्केट में कम है और चाइना उसको उस दाम से काफ़ी कम दाम पर हमारे डोमेस्टिक मार्केट में इंडिया में भेजती है तो उस पर हम लोग एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा सकते हैं। These are levied so as to shield the domestic market. हमारे डोमेस्टिक मार्केट में जो प्रोड्यूसर्स हैं, जैसे कि स्टील पे हमने हाल में ही लगाया था एंटी डंपिंग ड्यूटी, क्योंकि चाइना जो है वो काफ़ी सस्ते दामों पर जो, जो स्टील है हमारे यहाँ एक्सपोर्ट कर रहा था चाइना में। तो इससे होता क्या, अगर बाहर से सस्ते दामों पर जो स्टील हमारे यहाँ आएगा तो हमारे जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर हैं स्टील के, उनका सामान कौन खरीदेगा। तीन सौ रुपये पसेरी, तीन सौ रुपये पर पाँच किलो मान लेते हैं कि स्टील आ रहा है चाइना से। भारत में जो, जो, जो बन रहा है स्टील उसका दाम है तीन सौ पचास रुपये पर फाइव के जी। तो देखिए, जो चाइनीज स्टील है वो तो सस्ता है और जो, और जो डोमेस्टिक स्टील है वो महँगा है। तो हमारा जो स्टील है वो कौन खरीदेगा, हमारे डोमेस्टिक मार्केट में नहीं खरीदेगा, जो चाइनीज वाला है वो खरीदेगा। तो इसीलिए हम लोग इस पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा देते हैं। मान लेते हैं कि इस पर हम लोग दस परसेंट का, सॉरी जो बीस परसेंट का लगा देते हैं, तब कितना हो जाएगा, ये साठ रुपये इस पर ऐड हो जाएगा, मतलब कि तीन सौ के बजाय वो तीन सौ साठ रुपये में बिकेगा। तो इस तरह हम लोग ड्यूटीज लगा करके अपना जो डोमेस्टिक मार्केट है उसको हम लोग प्रोटेक्ट करते हैं। दूसरा है काउंटरवेलिंग ड्यूटी ऑफ कस्टम्स, और अगर आप किसी गुड को सौ को बेचते हैं तो उस पर लगता है वैट, सेंट्रल सेल्स टैक्स और ऑक्ट्राई और लोकल बॉडी टैक्स, जिसको हमारे लोकल गवर्निंग बॉडीज लगाते हैं। अगला सवाल है, which one of the following statements is not correct, कौन सा गलत है आपको ये बताना है। देखिए, इनमें से जो Rourkela steel plant, first integrated steel plant is in the public sector of, of India was set up by Soviet Union collaboration. दोस्तों, ये जो राउरकेला स्टील प्लांट था वो जर्मन कोलैबोरेशन से सेटअप किया गया था, सोवियत कोलैबोरेशन से सेटअप, सेटअप नहीं किया गया था। तो जो पहला ऑप्शन है वो गलत है, पूछ क्या रहा है नॉट करेक्ट, मैंने लगा दिया ए ऑप्शन, बाकी जो तीनों हैं वो सही हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों स्टॉक मार्केट पे। यहाँ पर आपको तीन लाइन दी गई है। Sensex is, is based on 50 of the most important stocks available on the Bombay Stock Exchange. दोस्तों 50 नहीं, केवल 30 कंपनियों के स्टॉक का ये इंडेक्स है। और, अ, तो मैंने पहला काट दिया, मैंने ये काटा तो मेरा बी कट गया। देखिए, for calculating the Sensex all the stocks are assigned proportional weightage, उनका वेटेज असाइन होता है, जिसका वेटेज ज़्यादा होता है उनका शेयर में अगर कोई चेंज आएगा तो इस इंडेक्स पर ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए, मान लेते हैं कि कोई कंपनी है ए, कोई कंपनी है बी और कोई कंपनी है सी। ए का जो शेयर है इसका वेटेज 10 मान लेते हैं, बी का जो वेटेज है वो है 5। तो अगर ए के शेयर में पाँच रुपए का चेंज आता है, बी के शेयर में पाँच रुपए का चेंज आता है, तो दोनों के शेयर में कितने का चेंज आया? सेम अमाउंट का चेंज आया। मगर जो इंडेक्स है, जो सेंसेक्स है, उस पर ए के शेयर का जो चेंज आया उसका प्रभाव ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि उसका जो वेटेज है वो ज़्यादा है। बी के शेयर का जो चेंज है उसका वेटेज कम है, इसलिए बी के शेयर में जो चेंज आया उसका प्रभाव कम पड़ेगा। जो दूसरा ऑप्शन है वो सही है। तीसरा देखते हैं, New York stock exchange is the oldest stock exchange in the world. सही है क्या दोस्तों? गलत है। न्यूयॉर्क एक्सचेंज जो है वो ओल्डेस्ट नहीं है, ये बिगेस्ट है। It is the biggest stock exchange. मेरा क्या है? मेरा केवल दूसरा ही स्टेटमेंट सही है। तो मेरा आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ए। जो ओल्डेस्ट है वो कौन सा है? ये है एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज, जो कि चौदह सौ, अ, सॉरी, ये जो है वो 1602 में बनाया गया था डच ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। It was the first company to issue stocks and bond. इससे पहले किसी कंपनी ने स्टॉक्स एंड बॉन्ड इशू नहीं किए थे। जो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है वो सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है, जिसको 17 मई उस-, मई 1792 में फाउंड किया गया था। अब आते हैं हम लोग अपने सेंसेक्स पे। सेंसेक्स क्या है? ये तीस, 30 स्टॉक का एक इंडेक्स है। सेंसेक्स जो, जो नाम है वो पहले बार कॉइन किया गया था दीपक मोहोनी के द्वारा। इसका जो बेस ईयर है वो है 1978-79। कितनी कंपनी का इंडेक्स है ये? ये 30 well established and financially sound companies का एक्सटेंड है, अ, इंडेक्स है, जो कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हैं। Which one of the following Indian banks is not a nationalized bank? Corporation Bank, Dena Bank, Federal Bank, Vijaya Bank. तो देखिए कॉर्पोरेशन, देना और विजया तीनों हैं जो नेशनलाइज्ड बैंक हैं। केवल फेडरल बैंक ही एक नेशनलाइज्ड बैंक नहीं है, ये एक प्राइवेट सेक्टर का कमर्शियल बैंक है। अब चूंकि प्राइवेट सेक्टर का है इसलिए ये नेशनलाइज नहीं है। मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है C. Allahabad, Andhra, bank of India, bank of Baroda, Maharashtra, Canara, central bank of India, corporation bank, Dena bank, Indian bank, Indian overseas bank, IDBI bank, ये सब जो है वो नेशनलाइज्ड बैंक हैं। क्या था? कॉर्पोरेशन बैंक जो कि मेरा यहाँ पर आ गया, देना बैंक यहाँ पर आ गया, और कौन सा है? विजया बैंक, विजया बैंक यहाँ पर आ गया। ये सारे जो है वो नेशनलाइज्ड बैंक हैं। फेडरल बैंक जो है वो एक प्राइवेट बैंक है, नेशनलाइज्ड बैंक नहीं है। इसका हेडक्वार्टर कोची में है। सीईओ कौन है? Shyam Srinivasan. Consider the following statements. Life insurance corporation of India is the oldest insurance, uh, insurance company in India. सही है क्या? क्या ये सबसे पुराना है? नहीं, इसको 1906 में फाउंड किया गया था। हमारा जो ओरिएंटल लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उसको 1818 में फाउंड किया गया था। ये सबसे पुराना है। मैंने पहला काटा, मैंने जब पहला काटा तो मेरा ए, बी और डी कट गया, मेरा आंसर मिल गया सी। ये तब होता जब आपको ये पता होता, अब, अब मुझे तो ये पता है नहीं। हम लोग आगे देखते हैं। National Insurance Company Limited was nationalized in the year 1972 and made a subsidiary of General Insurance Corporation of India. सही है दोस्तों?
जी हाँ, ये सही है। अगर आपको नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी कम लोगों को पता होता है। Headquarters of the United Indian Insurance Company Limited are located at Chennai. जी हाँ, ये सही है, ये चेन्नई में लोकेटेड है। मेरा दो और तीन सही है, मेरा आंसर आया सी। दोस्तों कुछ क्वेश्चन यूपीएससी में आते हैं जो छोड़ने के लिए होते हैं, ऐसे क्वेश्चन छोड़ने के लिए होते हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप गिल्टी फील मत कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप सीखते रहिए नई नई चीज़ें। अब बात आई है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी की, तो देखते हैं कि एल आई सी, इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है, इसका जो ऑनर है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है, founded by government of India, founded on एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन। इसकी सब्सिडरी क्या क्या है? L I C international, L I C card services, L I C Lanka and many more. United India Insurance ये कब फाउंड किया गया था? ये फाउंड किया गया था उन्नीस सौ अड़तीस में। इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है, जो कि मेरा थर्ड स्टेटमेंट था। देखिए यहाँ पर इसका स्टेटमेंट कहाँ है, चेन्नई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यहाँ है चेन्नई में। मेरा तीसरा भी सही है, दूसरा भी सही है। अगला सवाल, हवाला transaction relate to payments received in rupees against overseas currencies and vice versa without going through official channels. दूसरा, received for sale transfer of shares, share पे नहीं होता दोस्तों, बी गलत है। Received as commission for services rendered to overseas investors, buyers, sellers, गलत है। Made to political parties और to individual for meeting election expenses, गलत है। देखिए अगर आप बाहर में काम कर रहे हैं, मान लेते हैं कि इधर है इंडिया, आप काम कर रहे हैं सऊदी अरेबिया में, अगर आप बैंकिंग रूट लेंगे, मतलब कि मान लेते हैं कि आपने वहाँ पे कुछ पैसे कमाए, आपको उन पैसे को भेजना है इंडिया में अपने, अपने फैमिली मेम्बर्स के पास, अपने परिवार के पास, तो क्या करेंगे आप जो फॉर्मल चैनल है, जो ऑफिशियल चैनल है, उसके द्वारा भेज सकते हैं। मान लेते हैं कि आपने कोई एनआरआई अकाउंट खुलवाया, उसमें आपने पैसे डाले, या आपने कोई पेमेंट बैंक के जरिए आपने पैसे डाले, तो क्या होगा, जो बैंकिंग ऑफिशियल्स हैं वो आपसे कुछ चार्ज मांगेंगे, आपसे कुछ पैसे मांगेंगे, तो वो जो पैसे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो आप करेंगे क्या, आप ऑफिशियल चैनल का इस्तेमाल ना करते हुए आप हवाला चैनल का इस्तेमाल करेंगे। जो हवाला में जो इन्वॉल्व हैं वो लोग, उनकी मदद लेंगे। तो आप क्या करेंगे, एक इंसान है ए, वो है आपका सऊदी अरेबिया में, एक इंसान है बी जो कि है इंडिया में। आपको मान लेते हैं भेजना है आपको दस लाख रुपए, तो आप क्या करेंगे, आप ये जो दस लाख रुपए हैं आप ये देंगे ए को, और बी जो बंदा बैठा है इंडिया में वो ये दस लाख रुपए दे देगा आपकी फैमिली वाले को। ये दस लाख रुपए हैं वो इंडिया में नहीं आया दोस्तों, वो सऊदी अरेबिया में ही है, वो ए के पास ही है। ए ने बोल दिया बी को कि भैया मुझे दस लाख रुपए मिल गए हैं, आप जा करके दस लाख रुपए जो है वो इस व्यक्ति की जो फैमिली इंडिया में जो बसी हुई है उसको आप दे दो। तो यहाँ पर जो पैसे हैं उसका ट्रांसफ़र कंट्री टू कंट्री नहीं हो रहा है, मगर जो पैसे हैं उसकी फैमिली के पास पहुंच गए। अब चूंकि आप इस ए की service ले रहे हैं, आप इस ए जो कि हवाला एजेंट है उसकी service ले रहे हैं, तो ये आपसे कुछ चार्ज लेगा। ये जो चार्ज लेगा वो, वो जो बैंक वाले चार्ज ले रहे थे उससे काफ़ी कम होगा दोस्तों। इसीलिए क्योंकि कम पैसे खर्च हो रहे हैं इसीलिए लोग हवाला का रूट लेते हैं, हवाला जो चैनल होता है उसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों ये एक इलीगल मेथड है। क्यों? क्योंकि आप टैक्स को अवॉइड कर रहे हैं। अगर आप बैंकिंग का रूट लेते तो आप लेते तो आपको टैक्स देना होता, आपको कुछ चार्ज देना होता, आपने उस टैक्स को अवॉइड किया। ये जो पूरा जो सिस्टम है वो यहाँ पर जो कैश होता है उसका फिजिकल मूवमेंट नहीं होता। जैसे कि मैंने देखा यहाँ पर कि जो कैश था वो सऊदी अरेबिया से इंडिया में नहीं आया, जो कैश था वो वहीं रह गया, यहाँ वाला कैश यहीं रह गया, इंडिया वाला कैश यहीं रह गया, बस वो आपने दिया ए को, बी ने दे दिया आपकी फैमिली को। अगर मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई है मोहम्मद अली, मान लेते हैं अली ने यहाँ पर रह के कुछ पैसे कमाए, अली जो है वो सऊदी अरेबिया का इंसान है, उसको अपने पैसे भेजने हैं अपने देश में, तो क्या करेगा वो जो ये जो मान लेते हैं कि इसको भेजना है पाँच लाख रुपए, ये पैसे दे देगा बी को, ये है अली, अली ने पैसे दे दिए बी को और बी ने फ़ोन किया ए को। अब ए जो है वो ये जो पाँच लाख रुपए हैं वो दे देगा अली वाली फैमिली को, अली की जो फैमिली है उसको दे देगा। इस तरह से जो हवाला ट्रांसफर, जो हवाला ट्रांसफ़र है वो ऐसे काम करता है। तो इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर है ए। अगला सवाल है कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी पे। मैंने जो ये जो कन्वर्टिबिलिटी है इस पे इस, इसको मैंने पिछले लेक्चर में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं, नीचे आपकी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है डिस्क्रिप्शन में। सवाल है capital account convertibility of Indian rupee implies what? That Indian rupee can be exchanged by the authorised dealer for travel. Travel के लिए क्या? देखिए, जो भी अगर आप रुपी को कन्वर्ट करते हैं किसी कैपिटल काम के लिए, मतलब कि अगर आप कोई कैपिटल खरीदना चाहते हैं, कोई एसेट खरीदना चाहते हैं बाहर में, तो वो होती है कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत कन्वर्टेबिलिटी। अगर आप पढ़ने जाते हैं, अगर आप ट्रेवल करने के लिए जाते हैं, तो ये सब करंट अकाउंट के अंतर्गत आएगा। तो मेरा पहला कट गया। That the Indian rupee can be exchange for any major currency for the purpose of trade. Trade के लिए करते हैं तो वही भी करंट अकाउंट के अंतर्गत आएगा, ये कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत नहीं आएगा। मैंने बी भी काटा। That Indian rupee can be exchange for any major currency for the purpose of trading financial asset. आप फाइनेंशियल एसेट जो है वो खरीदेंगे, बेचेंगे, तो इसके लिए आप जो पैसे ख-, जो कन्वर्ट करेंगे वो आएगा आपका कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत। मेरा सी आंसर सही है दोस्तों। यहाँ पर करेंसी अकाउंटेबिलिटी क्या होती है मैंने यहाँ पर लिस्ट कर दिया है, इसको मैंने पिछले लेक्चर में भी एक्सप्लेन कर दिया है। इसको दोबारा एक्सप्लेन करने से फायदा नहीं दिख रहा मुझे, आप वो लेक्चर दोबारा देख सकते हैं। हम लोग मिलते हैं दोस्तों अब अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care.